आप सभी अच्छे से होंगे तो चलिए आज का नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं यह फिर एडिकेशनल गाइडनस इन कांस्लिग फ्रॉम प्रोग्राम प्रोग्राम किस फिलॉसिफिकल एंड सोशो कल्चिरल फांडेशन ऑफ गाइडनस ठीक guidance क्या है उसकी meaning क्या है types क्या है and aim of guidance and principles of guidance जो है उस पर मैंने अलग से videos बनाये हैं जो मेरे playlist namely educational guidance and counseling में मैंने upload किये हुए है I recommend you all कि आप वो पहले या इस video के बाद देखे ताकि आपको अच्छे से understanding मिले philosophical हम पहले पढ़ते हैं philosophy क्या होती है ideas or beliefs ठीक मतलब ideas or beliefs क्या है for guidance guidance क्या है philosophical thinker जो है वो क्या सूचते है guidance के बारे में या उसके principles असूल क्या है वो हम देखते है main principles of philosophy of guidance जो है that are the dignity of individual is supreme dignity जो है guidance के दोराण वो ध्यान में रखना है उसकी जो respect जो है उसकी self respect वो self-esteem वो बराबर बरकरा रखना है उसको supreme रखना है during guidance program each individual is different from every other individual means हर कोई individual एक दूसरे से different है हर किसी की अपनी identity है अपनी physical social जो भी aspect है अपना अपना है तो हमें वो difference जो है दिमाग में रखके guidance प्रोवाइड करनी है किसी की अपनी problem हो सकती है अपनी गर पे problem हो सकती है पढ़ाई में problem हो सकती है या किसी और को किसी और field में problem होगी तो हमें different patterns अपनाने है during the guidance of any person the primary concern of guidance is the individual is in his own social setting primary concern of guidance क्या है कि individual को उसकी अपनी setting में guidance देना ये इसका primary concern है उसकी social background कैसा है उस हिसाब से उसको guidance प्रोवाइड करना the attitude and personal perceptions of individual are basis on which he acts एक person का attitude या behavior कैसा होगा या personal perception क्या होगा वो चीजों को कैसे देखेगा वो उसके अपने activities पे depend करता है ठीक the individual generally acts to enhance his perceived self individual जो भी कोई काम करता है जो भी कोई action करता है वो अपनी satisfaction के लिए करता है ठीक अपनी personality develop या enhance करने के लिए एन individual needs a continuous process from birth to adult ठीक एक individual जो है वो continuous guidance process जो है वो उसको जरूरी होती है देनी from birth to adulthood क्योंकि जब एक for example school की बात करें हम जब एक अडल जो है या जो एक अडॉलसेंस है अडॉलसेंट है मेनी स्कूल में अडॉलसेंट होते हैं जब वो कोई काम करेगा अपने आपकी needs को satisfy करने के लिए या अपनी personality enhance करने के लिए तो वो कभी-कभी गलत काम भी कर सकता है गलत pathway पे भी चल सकता है जिसकी वज़े से उसकी personality पे effect होगा उसका जो depression उसको होगा तो guidance उसके लिए बहुत जरूरी है जैसे के हमें पता है हर किसी को inborn ability होती है ठीक हर किसी की अपनी अपनी ability होती है कोई किसी field में किसी skill में अच्छा कर लेता है और कोई किसी दूसरे field में अच्छा कर लेता है ठीक तो हमें क्या करना है उनको direct करना है for example आजकल 12 के बाद ज्यादा students need के लिए जाते हैं और कुछ drop out हो जाते हैं जो depression का शिकार हो जाते हैं या कुछ मतलब उतने ज़्यादा intelligent नहीं होते लेकिन उनको family उनसे ज़्यादा कुछ expect करती है कि इनको हम need preparation या इसके doctor बनाएंगे ही बनाएंगे लेकिन उनकी वो अपनी ability नहीं होती तो parents के लिए वो वो कर लेते हैं जिसकी विज़े से बाद में वो depression का शिकार हो जाते है तो हमें क्या करना है हमें school life में ही उनको guidance provide करनी है उनको अलग जो उनका अपना personal interest है वो उनमें जागरू करना है और ताकि वो उस goal directed में जाए self direction ताकि वो उस path पे जाए जो उनकी मर्जी से हो उनके अपने interest से हो तो guidance यहां पें बहुत बड़ा important role play करती है अब देखते हैं हम philosophical foundation of guidance in detail philosophy क्या believe करती है कि guidance की foundation क्या होनी चीए नीव क्या होनी चीए that is every individual has talent हर किसी individual का अपना अपना talent है किसी का एक किसम का talent है कोई गा सकता है music कर सकता है कोई dance कर सकता है कोई I mean sing कर सकता है कोई academic field में अच्छा कर सकता है ठीए वो marks अच्छा लेता है तो वो उस field में अच्छा है हर किसी का अपना अपना talent है तो हर कोई education field में ही नहीं जा सकता कोई इस field में जा सकता है कोई इस field में तो अपना career settle करने के लिए कोई यह field कर अपना सकता है लेकिन सारे इसी field में जाते है आगे आगे और limited seeds होती है तो हमें क्या करने है उनको guidance दीनी है जिस field में वो interested है उनको उसी pathway में हमें goal दिखाना है excellence is possible means क्या होता है जब guidance के throw अलग-अलग individual में उनकी उनका talent detect करते हैं throw guidance हर किसी individual का talent detect करते हैं और फिर उसको help करते हैं to achieve mastery in his talent ठीक कोई फिर से मैं बोलूँगी कोई education field में नहीं जाना जाता तो वो क्या समझता है कि मैं काबिल नहीं हूँ वो depression में चला जाता है वो social mal adjusted होता है in society तो वो बहुत अपने आपको low feel कराते हैं लेकिन excellence possible है those students में throw guidance हम उनको guidance दे सकते हैं जिसकी वज़े से और किसी field में वो excellent हो सकते हैं ठीक वो satisfy होंगे फिर because of guidance in life in life there are problems हमें पता ही है कि life is full of problems किसी को एक type की problem होती है या किसी को दूसरे type की है कि नहीं तो हमें क्या करना है उनको उस problem से निकालना है and that is only because of guidance possible respect the dignity of individual जो individual का self-respect है उसकी dignity है उसको हमें respect करना है ठीक किसी को inferior fear नहीं कराना किसी को superior fear नहीं कराना all are required तो guidance program में हमें dignity जो है individual की वो maintain रखनी है freedom of choice मतलब कि बच्चों को freedom of choice देनी है चाहे उनको जो भी करना हो चाहे vocational field में जाना हो या कोई भी educational field में जाना हो तो उनको different programs के थो vocational और educational programs के थो उनको guide करना है ठीक ताकि उनको choice मिले बहुत सारे courses में ठीक यह था हमारा philosophical foundation of guidance अब हम देखते हैं social cultural foundation of guidance ठीक यहां पे किस aspect के बारे में हम बात करें social cultural एक बच्चा या जो भी जिसको problem हो उसको society या अपने cultural जो भी culture होगा उसमें fit करने के लिए उसको क्या foundation रखी गई है guidance में ठीक social cultural foundation जो है that lies in environment of the individual environment में एक बच्चा कैसा है कैसी setting होगी वो देखते हैं guidance जो है वो एक individual को कैसे help कर सकती है in that field first is change in social pattern जैसे हमें पता है population explosion हो रहा है means population बहुत ज़्याद़ गरूँ हो रही है dvd और knowledge explosion हो रहा है means बहुत ज़्याद़ competition है ठीक society में बहुत ज़्याद़ competition है jobs जो है उसमें बहुत लोग appear हो रहे है तो क्या हो रहा है कि लोग इसकी वज़े से depressed हो जाते हैं ठीक बहुत ज़्याद़ problems की वज़े से depressed हो जाते हैं लोग तो in that matter guidance is required ठीक ताकि हम उनको guide करें वो कैसे इन problems से उबर सकते हैं कैसे इन problems को solve कर सकते हैं conservation of energy जैसे हमें पता है most of the people जो है वो misguide किये जाते हैं ठीक उनको एक रास्ते पे चलना होते हैं उनको दूसरा रास्ता दिखाते हैं जिसकी वज़े से humor resources और energy जो है वो waste की जाती है for example कोई बच्चा बहुत ज़्यादा talented होता है in singing ठीक in singing तो उसको क्या किया जाता है उसको misguide किया जाता है कि आप कुछ और बनो तो उसकी वज़े से जो वो contribute कर सकता था singing field में या जो कोई किसी को शौंक है scientist बनने का ठीक है उसको हम guide करते हैं कि आप singing field में जाओ जहां पे वो अच्छा नहीं करता ठीक तो क्या होता है कि energy human resources या energy का waste होता है जहां पे वो कुछ अच्छा excel कर सकते थे उनको वहाँ ना बेज कि हम गलत तरीके से बेजते हैं कोई misguide करता है उनको चाहे फिर family में हो या society में हो तो क्या होता है waste होता है energy का तो हमें ये energy या human resource conserve करना है through guidance ठीक ठीक है तो अब आते हैं हम next point पर that is changing condition of home हमें फिर से मैंने लिखा हुआ है अब हम देखते हैं changing condition of home पहले-पहले क्या होता था कारपेंटर जो था वो अपने बच्ची को गरपी ही कारपेंटर जो है कारपेंटर बनने के लिए training देता था ठीक है लेकिन अब क्या है कि ये home की condition जो है ये change करनी है through guidance अब कारपेंटर का बेटा कारपेंटर नहीं बनता वो better life जीता है आगे जाके through different jobs और through participating in different fields changing moral and religious conditions पहले-पहले क्या होता था ज्यादा लोग जब उनको कोई problem होती थी life में तो वो solution मांगने के लिए अपनी problem solve करने के लिए temples या in other religious places जाते थे तो वो अपनी problems जो है solve नहीं हो पाती थी उस हद तक तो क्या होता है ये chaos और frustration ये frustration इनसान की life में दूर करने के लिए guidance जो है वो बहुत ज़रूरी है ठीक अब guidance programs की वज़े से बहुत ज़्यादा problems जो है वो solve हो पाती है क्योंकि जब एक इनसान action करेगा तब भी उसको life का कोई भी fruitful life होगी और वो अपनी life में excel कर सकता है changing in school population school population means बहुत ज़्यादा population school में बढ़ रही है ठीक school में तो adjustment problems हो जाती है बच्चु में वो adjust नहीं कर पाते चाहे फिर वो society में हो या अपनी school में हो ठीक तो उनको क्या करना है उनको हमें guidance प्रोवाइड करनी है ठीक ताकि वो jobs या जो भी उनके field उनके लिए अच्छा होगा वो उनको मिले तो चलिए ये था हमारा आज का topic philosophical foundation of guidance and social cultural foundation of guidance अगर आप सब को मेरा ये video helpful लगा आपकी help हुई in this field then I request you all please like this video share my videos because sharing is caring अगर किसी को मेरी वज़े से आपकी वज़े से help होगी तो आपके लिए कुछ बेटर ही होगा तो comments में बताएं आपको ये video कैसा लगा आपकी help कि सहथ तक हुई please please and please and please मेरी इस channel education empowerment को subscribe करें ताकि आपकी help करूँ और मैं जिसको भी help चाहिए तो मैं उसकी help कर सकूँ and please for a moment pray for me and thank you so much for watching this video all the best for your exams thank you